हलो नमस्कार दोस्तों मैं आलम फुरम बिहार आज मैं आप लोगों को देखाता हूं वो जो आप देख रहे थे कि यहां इस जगह पे लगा हुआ था घास इंप्रोडेट स्मार्ट नेपियर इसको पूरा सफाई करके पानी कल ही छोड़ दिया गया था फिर नीचे से स्प्र कि यह देखिए यह छोटा-छोटा है कल ही पानी पटा है लिकल गिया है इतना जल्दी लिकल जाता है कि यह सारे में पानी पटा दिया गया कल ही कि दीरे धीरे बढ़ जागा फिर जैसे जैसे बढ़ेगा वेसे से फिर कटिंग होगा सभ्षे सफ कर दिया गिया इधर देख सक्ते हैं यह सब गर्वत पुरा पुरा पुराना वाला पता और चुह सबको साफ करके हमिर tiya गया फिर इसपर पानी होड़ दिया गया भी यह बढ़ जाएगा फिर इसके खर्टिंग और एसम características कि कोई बात नहीं है खर्चा नहीं होता है बार-बार इधर देख सकते हैं यह वाला यह पहले ही कटा हुआ था अगले वीडियो में देख सकते हैं यह थोड़ा पानी दिया तो यह जल्दी भड़ गया है कल दिया है इससे पहले लिख ला हुआ था लेकिन इसके और गुरुथ हो गई है इसका फुटान देखिए कितना कितना ज्यादा हो गया लिकल गया इसको देखिए इसको देखिए इसको देखिए इसमें कितना लिकला जितना काट हो गया उतना लिकलेगा इतना उतना उतना उगुर है यह तो इधर इधर पुरा साफ हो गया है यह उग रहा है यह हो जाएगा पांस-दस दिन में यह तियार हो जाएगा पूरा तियार हो जाएगा आगे भी चल के उधर एक आगे भी चल के दिखाते हैं यह इधर भाई हमारे पूरे साफ कर दिए इधर यह इस पर नेपियर और ताइबन जैन किंग उस साइड था सबको पूरे पूरे से जड़ के लेवल से पूरा काट दिये हैं और उसमें पानी छोड़ दिये हैं पानी छोड़ने सके अगा फिर उसमें गोजरा मारेगा कल्ला मारेगा फिर लिकल जाएगा पूरे को साफ सफाई करके उधर रख दिये हैं वो साइड वो साइड देख से यह जो छोटा-छोटा खूटी उटई था सब को काट-काट के उससाइट डख दिया वह सुख जाएगा उनको जलावन के लिए हो जाएगा कटाई के बाद इनको जो है फिर से साफ किया जाता है फिर पानी छोड़ देता फिर गास लिकल जाता है इसमें खर्चा बहुत ही कम होता है इधर देखिए इधर भी पानी कल ही लगाये थे इधर भी हो गया इधर डेड़िया था एधर कट गया, फिर इधर उग्रा पिर उधर छोटा है इधर बड़ा है इधर छोटा है इधर छोटा है, फिर ये पानी डाले है कुछ दिन के बाद खुदब खुद बड़ा हो जागा इसमें यूरिया उरिया की कोई जरुवत नहीं है कुछ दिन वाद फिर वीडियो बनाएंगे थैंक्स पूर वाचिंग